Hello everyone, welcome to StudyTube. इस वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं Zinc धातु के ऊपर महत्वपूर्ण सवाल, यानी कि जस्ता धातु के ऊपर महत्वपूर्ण सवाल। हम लोगों ने काफ़ी सारे धातुओं के ऊपर सवालों को कर लिया है, जैसे कि आयरन हो गया, sodium, magnesium, calcium, mercury, lead, copper, aluminium, इन सारे धातुओं के ऊपर जो है हम लोग ऑलरेडी सवालों को कर चुके हैं। अब हमारा ये आखिरी धातु है Zinc. देखिए धातुओं, धातु तो बहुत सारे हैं आवर्त सारणी में, लेकिन हमारे लिए जो महत्वपूर्ण धातु है वो ये सारे हैं जहाँ से खूब सारे सवाल पूछे जाते हैं। तो धातुओं के अंदर ये हमारा आखिरी वीडियो है Zinc. इस वीडियो में हम लोग Zinc के ऊपर सवालों करने वाले हैं। तो सारे सवाल महत्वपूर्ण हैं, इसलिए पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा। पिछले वीडियो में मैंने आपसे सवाल पूछा था the long game how the Chinese negotiate with India पुस्तक के लेखक कौन है? तो सबने सही आंसर दिया है, कुछ ने गलत आंसर दिया है। विजय गोखले, ठीक है, इन्होंने ये किताब लिखी है the long game how the Chinese negotiate with India. आज का हमारा प्रश्न है आपके लिए, जिसका आंसर आप देंगे कमेंट बॉक्स में, वो है टाइप मेटल। ये एक मिश्र धातु है, तो आपको बताना है कि किसका मिश्र धातु है। ये सारे विकल्प हैं आपके सामने, इन चार विकल्प में से जो सही आंसर है उसको कमेंट में लिखिए। अब आते हैं आज के टॉपिक के पहले सवाल पे। डी ब्लॉक के किस तत्व को संक्रमण तत्व नहीं माना जाता है? आपने याद किया होगा कि डी ब्लॉक के तत्व को हम लोग संक्रमण तत्व बोलते हैं और सारे के सारे क्या है, धातु है, मेटल है, तो आप संक्रमण धातु भी बोल सकते हैं। लेकिन मैंने पहले भी आपसे कहा हुआ है, आई थिंक मरकरी वाले वीडियो के अंदर, कि जो हमारा समूह संख्या 12 है, जिसे हम लोग टू बी भी बोलते हैं, इसमें जो सारे तत्व हैं, Zinc है, कैडमियम है, मरकरी है, मेन तो यही है जो आपको ध्यान में रखने हैं। एक और है सी एन, कॉपरनीसियम, ठीक है, बट मेनली आपको ये सारे ध्यान में रखने हैं। इन चारों ही तत्व को ना संक्रमण धातु नहीं माना जाता है। Zinc, कैडमियम, मरकरी, इन चारों ही और ये कॉपरनीसियम, इन सबको संक्रमण धातु नहीं माना जाता है। ये अपवाद है, अपवाद के तौर पर आप इसको याद रखिए। तो हमारा आंसर देखो क्या हो जाएगा। पूछा है कि संक्रमण तत्व नहीं माना जाता है, तो Zinc को नहीं माना जाता है, कैडमियम को भी नहीं माना जाता है और पारा को भी नहीं माना जाता है। मतलब हमारा आंसर जो है यहाँ पर डी हो जाएगा, इन सारे को नहीं माना जाता है। Zinc की परमाणु संख्या है, Zinc का प्रतीक क्या है, सिंबल क्या है, जेड एन, ये तो पता ही होगा आपको। परमाणु संख्या, Zinc की परमाणु संख्या 30 है, 29 कॉपर का है, याद रखना है, 80 मरकरी का है, ये भी याद रखना है, 11 सोडियम का है, ये भी याद रखना है। Zinc डैश का तत्व है, मैंने अभी आपसे कहा जो समूह संख्या 12 है, जिसे हम लोग टू बी भी बोल सकते हैं, उसमें है Zinc और है कैडमियम और है मरकरी मरकरी और एक और है कॉपरनीसियम। तो मेन आपको ये ऊपर के तीन ध्यान में रखने हैं, ठीक है। जिंक का एटॉमिक नंबर तीस होता है, कैडमियम का एटॉमिक नंबर अड़तालीस होता है, मरकरी का अस्सी होता है, और ये जो है कॉपरनीसियम ये रेडियोधर्मी तत्व है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, मेटल है, एक सौ बारह इसका परमाणु संख्या है। आपको मेनली ये तीन ध्यान में रखने हैं, इसको आप छोड़ भी दो तो भी चलेगा। तो हमारा आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, समूह बारह। और आवर्त कौन सा होगा, ठीक है, आवर्त कौन सा होगा? देखो डी ब्लॉक की शुरुआत होती है चौथे आवर्त से, ये चीज़ आप ध्यान में रखना। डी ब्लॉक की शुरुआत होती है चौथे आवर्त से, मतलब अगर विकल्प में मान लो तीन, तीसरा आवर्त दे रखा है, दूसरा दे रखा है, पहला दे रखा है, मतलब काट दो, देखते ही काट दो। डी ब्लॉक की शुरुआत ही होती है चौथे आवर्त से, तो ये है चौथे आवर्त में, ये है पांचवें आवर्त में, ये है छठे आवर्त में और ये है सातवें आवर्त में। तो जो जिंक है वो है चौथे आवर्त में, तो आवर्त चार है और समूह बारह है। निम्न में कौन एक जिंक का अयस्क नहीं है? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है जिंक के जो सारे अयस्क हैं। जिंक ब्लेंड जिंक सल्फाइड को बोलते हैं, जिंकाइट जिंक ऑक्साइड को बोलते हैं, कैलामीन जिंक कार्बोनेट को बोलते हैं। सारे के सारे अयस्क जो है आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो ये सारे आप ध्यान में रखिएगा। जिंक ब्लेंड जो है वो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, लेकिन मैं आपसे कहूँगा कि आप ये सारे ध्यान में रखें। पूछा है कि कौन नहीं है, तो मेलेकाइट। मेलेकाइट किसका है? कॉपर का ये अयस्क है, बाकी ये सारे जिंक के अयस्क हैं। निम्न में कौन जिंक ब्लेंड का रासायनिक सूत्र है? फॉर्मूला भी ध्यान में रखिए। ये है जिंक ब्लेंड का, ये है जिंकाइट का और ये है कैलामिन का। तो हमारा आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। जिंक अभिक्रिया करता है, अब तक तो आपको अच्छे से रट चुका होगा, मैंने इतनी बार आपको बताया है कि ये अच्छे से अब तक आपको रट गया होगा। Aluminium zinc iron, aluminium zinc iron ना तो ठंडे पानी से ये तीनों रिएक्ट करते हैं, ना ही गर्म पानी से, केवल और केवल वेपर से करते हैं, ठीक है, जल वाष्प से करते हैं, तो केवल जल वाष्प से। सी हमारा आंसर हो जाएगा। ऊपर के ये जो तीन हैं ये ठंडा पानी, गर्म पानी और जल वाष्प सारे के साथ अभिक्रिया करते हैं। मैग्नीशियम ठंडे पानी के साथ तो नहीं करता, लेकिन गर्म पानी और वाष्प के साथ आसानी से कर लेगा। उसके बाद देखो लेड हो गया, कॉपर, मरकरी, सिल्वर, गोल्ड, ये सारे जो है किसी भी तरह के पानी से अभिक्रिया नहीं करते हैं, ना तो ठंडा, ना ही गर्म, ना ही स्टीम के साथ। मतलब ओवरऑल बोले तो ये जल के साथ अभिक्रिया करते ही नहीं है। और ये एल्यूमिनियम, जिंक, आयरन ये तीनों करते हैं केवल स्टीम के साथ, ठीक है, केवल स्टीम के साथ। जिंक प्लस तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बराबर जिंक क्लोराइड प्लस वाई है। आपको बताना है कि वाई क्या होगा यहाँ पर। ये भी आपको रट चुका होगा, मैंने बहुत बार आपको बताया है। देखो यहाँ पर हाइड्रोजन यहाँ है और जिंक यहाँ पर है, तो हाइड्रोजन से ऊपर वाले जो धातु होते हैं वो डाइल्यूट एच सी एल और डाइल्यूट H2SO4 के साथ रिएक्ट करते हैं। अगर मान लो कि HCl के साथ किया तो क्लोराइड बनाएगा। जैसे यहाँ देखो जिंक है, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है तो जिंक क्लोराइड बनाया। अगर सल्फेट के साथ किया, सॉरी माफ़ करना, सल्फ्यूरिक एसिड के साथ किया तो सल्फेट बनेगा। इस केस में जिंक सल्फेट बनता और हाइड्रोजन गैस जो है यहाँ पर उत्पन्न होती है, क्योंकि हाइड्रोजन से ऊपर है और ये दोनों क्या है, तनु अम्ल है, तो हाइड्रोजन गैस यहाँ पर उत्पन्न होती है। तो हमारा आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, वाई जो है यहाँ पर वो हाइड्रोजन गैस हो जाएगा। सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस जिंक बराबर क्या होगा यहाँ पर, साथ में हाइड्रोजन गैस यहाँ पर उत्सर्जित होती है। तो पिछले वीडियो में, पिछला वीडियो कौन सा था, एल्यूमिनियम के ऊपर था। एल्यूमिनियम के ऊपर जब मैंने वीडियो डाला तो वहाँ पर हम लोगों ने चर्चा किया हुआ है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड हो या फिर पोटैश पोटेशियम हाइड्रोक्साइड हो, इसके साथ अगर एल्यूमिनियम रिएक्ट करेगा तो एल्यूमिनेट बनेगा, ठीक है, ये एल्यूमिनेट बनेगा, सोडियम एल्यूमिनेट। अगर जिंक रिएक्ट करेगा तो जिंकेट बनेगा यहाँ पर, इसके साथ करता तो पोटेशियम जिंकेट और सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कर रहा है तो सोडियम जिंकेट। आपको यहाँ पर ध्यान में ये रखना है कि हम जब लेंगे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिंक का रिएक्शन करवाएंगे तो जिंकेट बनेगा, एल्यूमिनियम का रिएक्शन करवाएंगे तो एल्यूमिनेट बनेगा, ठीक है। ये हम लोगों ने एल्यूमिनियम वाले वीडियो में भी देखा था। हमारा आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, जिंकेट हो जाएगा, सोडियम जिंकेट। निम्न में कौन एक जस्ता का मिश्र धातु नहीं है? अच्छे से ध्यान में रखिए ये सारे मिश्र धातु। पीतल यानी कि ब्रास, पीतल में क्या होता है, कॉपर होता है और साथ में जिंक होता है। कांसा में क्या होता है, कॉपर के साथ टीन होता है। उसके बाद देखो डच मेटल है और गन मेटल है। तो डच मेटल याद रखना बहुत ही आसान है, पीतल का ही ये एक टाइप है, ठीक है, एक फॉर्म बोल सकते हो, पीतल का ही ये एक फॉर्म है। तो कॉपर और जिंक आपको यहाँ भी मिलेगा। अंतर क्या हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर कॉपर मिलेगा आपको सॉरी सत्तर प्रतिशत और जिंक यहाँ पर मिलेगा तीस प्रतिशत, जबकि यहाँ पर आपको कॉपर मिलेगा अस्सी प्रतिशत और यहाँ पर जिंक मिलेगा बीस प्रतिशत। है दोनों कॉपर और जिंक का मिश्र धातु। अब आ जाओ गन मेटल। गन मेटल में आपको कॉपर मिलेगा, जिंक मिलेगा और साथ में क्या मिलेगा, टीन मिलेगा, ठीक है, टीन मिलेगा। अगर जर्मन सिल्वर होता तो यहाँ पर टीन के स्थान पर हम लोग निकल बोलते हैं। हमारा आंसर देखो यहाँ पर बी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ कॉपर और टीन है, जस्ता नहीं है। डच मेटल डैश का एक प्रकार है, तो मैंने अभी आपसे कहा डच मेटल मिश्र धातु है कॉपर और जिंक का। अंतर क्या हो जाता है यहाँ पर कि इसमें कॉपर होता है अस्सी प्रतिशत, एट्टी परसेंट और जिंक होता है ट्वेंटी परसेंट। पीतल में जो कॉपर और जिंक होता है, यहाँ पर कॉपर होता है सत्तर प्रतिशत और जिंक होता है तीस प्रतिशत, ठीक है। तो ये आपका डच मेटल है। ये जो रेशियो है ना परसेंटेज, ये भी आप याद रखिएगा, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। सारे का नहीं याद रखना है, बट जिसमें भी मैं ये परसेंटेज आपको बताता हूँ ना कि इसमें ये इतना प्रतिशत है, ये इतना प्रतिशत है, वो वाले सारे आपको मिश्र धातु याद रखने हैं। जर्मन सिल्वर तो मैंने अभी आपसे कहा, जर्मन सिल्वर में क्या नहीं होता है? सिल्वर नहीं होता है। तो फिर क्या होता है? कॉपर होता है, जिंक होता है, और क्या होता है? निकल होता है। ठीक है, कॉपर, जिंक और निकल होता है। यहाँ पर आप टीन डाल दोगे तो फिर क्या हो जाएगा? वो गन मेटल हो जाएगा। सोल्डर, सोल्डर किसका मिश्र धातु है? लेड और टीन का। ये हम लोग ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं लेड वाले वीडियो में। डच मेटल में कॉपर होता है, डच मेटल में कॉपर होता है लगभग 80 प्रतिशत, और लगभग 70 प्रतिशत होता है किसमें? पीतल में। पीतल में लगभग 70 प्रतिशत। और जो दूसरा एलिमेंट होता है, मेटल होता है, वो क्या होता है? जिंक होता है। जिंक सल्फेट को कहा जाता है। नीला तोता किसको बोलते हैं? कॉपर सल्फेट को बोलते हैं। इतना बार मैं आपको बता चुका हूं ये कि अब तक आपको रट जाना चाहिए। हरा तोता बोलते हैं फेरस सल्फेट को, फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट। सफ़ेद तोता किसको बोलते हैं? यहाँ फेरस सल्फेट है ना, यहाँ पर जिंक सल्फेट कर दो और हेप्टाहाइड्रेट, ये सफ़ेद तोता है। ठीक है, तो हमारा आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। जस्ता का निष्कर्षण मुख्यतः डैश से किया जाता है। अब देखो जो ये अयस्क है वो तो जिंक ब्लेंड भी है, जिंक ब्लेंड भी है, जिंकाइट भी है और कैलामिन भी है, लेकिन जस्ता का निष्कर्षण एक्सट्रैक्शन जो है सबसे ज़्यादा जिंक ब्लेंड से होता है। मेन और इसका यही है, तो हमारा आंसर यहाँ पर जिंक ब्लेंड हो जाएगा। जिंक सल्फाइड है और बेरियम सल्फेट है, तो इसके मिश्रण को डैश कहते हैं। जिंक सल्फाइड और बेरियम सल्फेट का जो मिश्रण होता है वो इनसॉल्युबल होता है, यानी कि जल में नहीं घुलता है, और इसके मिक्सचर को हम लोग लिथोपोन कहते हैं। ठीक है, लिथोपोन। तो बी हमारा यहाँ पर आंसर। जिंक क्लोराइड का उपयोग किया जाता है। जिंक क्लोराइड का फॉर्मूला होता है Z N C L two. इसका इस्तेमाल लकड़ी को खराब होने से बचाने के लिए किया जाता है। कोई लकड़ी है वो सड़ ना जाए, उसमें कीड़े ना लग जाए, इसके लिए जिंक क्लोराइड का इस्तेमाल होता है। उसके बाद जो ड्राई सेल होता है उसमें इलेक्ट्रोलाइट के तौर पर इसका इस्तेमाल होता है और जल शोषक के रूप में। डैश का उपयोग डैश का उपयोग चर्म रोग के इलाज में किया जाता है। जिंक कार्बोनेट का इस्तेमाल होता है, ठीक है, जिंक कार्बोनेट का इस्तेमाल होता है स्किन प्रॉब्लम में, स्किन प्रॉब्लम के इलाज करने में। तो ए हमारा आंसर हो जाएगा zinc carbonate Z N C O three. Dash का उपयोग चूहा विष के रूप में किया जाता है, चूहा को मारने के लिए किया जाता है, ठीक है, चूहा को मारने के लिए किया जाता है। यह है जिंक फॉस्फाइड। तो जिंक फॉस्फाइड का इस्तेमाल चूहा को मारने के लिए किया जाता है, इसीलिए मैंने थंबनेल पे लिखा था आज चूहा मरेगा जिंक फॉस्फाइड से।
गन मेटल, जो गन मेटल है जिसका इस्तेमाल गन बनाने में होता है, मशीनों के पार्ट पुर्जा बनाने में होता है, उसमें होता है तांबा, उसमें होता है जिंक, और क्या होता है, टीन होता है। जर्मन सिल्वर में निकल होता है लेकिन इसमें टीन होता है, यहाँ पर टीन हो जाएगा। जर्मन सिल्वर में नहीं होता है, जर्मन सिल्वर में क्या नहीं होता है, तांबा होता है, जिंक होता है, निकल होता है, चांदी नहीं होता है। तो ये हमारा आंसर, भले सिल्वर यहाँ पर लिखा हुआ है बट चांदी नहीं होता है। तो ये सारे हमारे जो मेटल्स थे वो हो गए यहाँ पर कंप्लीट। आयरन हम लोगों ने देखा, हम लोगों ने सिल्वर देखा, गोल्ड देखा, मरकरी देखा, कॉपर देखा, बहुत सारे मेटल्स हम लोग कर चुके हैं। लेड देखा, आयरन, आयरन तो हो गया ऊपर, जिंक देखा, एल्यूमिनियम देखा, उसके बाद यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम, ये सारे हम लोगों ने देखा। सोडियम देखा, कैल्शियम देखा, मैग्नीशियम देखा, बहुत सारे मेटल्स जो हैं हम लोग कवर कर चुके हैं। इन्हीं मेटल्स से संबंधित जो है ना केमिस्ट्री के अंदर सवाल पूछे जाते हैं और ये सारे हम लोग कवर कर चुके हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया करके लाइक करके जाया कीजिए। देखिए आपका लाइक बहुत ज़रूरी है, चैनल के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कंटेंट में चाहे जैसा डाल दूँ, जैसा मैं वीडियो डाल दूँ, अगर उस पर लाइक्स नहीं मिलते हैं तो यूट्यूब के नज़रिए में, यूट्यूब के नज़र से हम देखें तो वो चैनल जो है अच्छा नहीं है। वो जो व्यूअर्स हैं जो देखते हैं वीडियो, उनके लिए वो चैनल अच्छा नहीं है, चाहे कंटेंट्स आपके नज़र में चाहे जितना भी अच्छा हो, लेकिन यूट्यूब को कैसे पता चलेगा कि अच्छा है, वो पता चलता है लाइक से। अगर लाइक नहीं है इसका मतलब कि कंटेंट अच्छा नहीं है, लोग उसको पसंद नहीं कर रहा है, तो वो चैनल जो है धीरे धीरे रैंकिंग में बहुत नीचे चला जाता है और मेरा चैनल ऑलरेडी जा चुका है। इसलिए मैं आपसे बार बार कहता हूँ कि प्लीज़ लाइक किया कीजिए आप वीडियो को, अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लगे तो डिसलाइक मार सकते हो, थोड़ी ना ज़बरदस्ती है कि आप लाइक ही करो। लेकिन अगर आपको लगता है कि वीडियो अच्छा था, काम का था, आपके लिए यूजफुल है, तो प्लीज़ लाइक करके जाया कीजिए। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.